भारत माता की सीता मैया राजा जनत कभी राज विद्यापती के इमिथिला भूमि के नमन करे छी ज्यान, धान, पान, मखान से समरुद्ध हुई इग गवरवशाली धर्ति पर अपने सब के अभिननन करे छी बिगहार के मुख्यमंत्री, मेरे मित्र भाई नितिश जी जो हमारे भावी मुख्यमंत्री के रूप में आपके आशिरवाद निश्चित मिलने वाले हैं जेडियो, बाजपा, हम पार्टी, वियाईपी पार्टी के अन्य सभी प्रतिनिदिगाण और विशाल संख्या में पदारे हुए मेरे प्रिय भाई और बहनों बिहार की पवित्र भुमी पर मैं राजा सलहेश बीर शिरो मरेनी बाबा चोहर मल रहा बाबा और गोरिया बाबा को भी नमन करता हूँ बाबा चोहर मल और तमाम संत जनों के आशिरवाद से ही सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आज देश के विकास का आधार है साथियों आज यहां दर्भंगा के अलावा मदुबनी और समस्ति पूर्शही अनेक विदान सबाक्षेत्रों से आप सभी हमें आशिरवाद देने के लिए आए हैं मैं आपका रुदय से अभिनंदन करता हूँ साथ साथ हजारों साथ ही अलग अलग इलाकों में डिजीटल माद्यम से भी आज हमारे साथ जुड़े हैं आप सभी भाईयों बहनों को आपके उत्सा को आपके संकल्प को बिहार के प्रति आपके समर्पन को मैं आज आदर पुर्वक पढ़ाम करता हूँ बाईयों और बहनों आज पहले चरण का मतदान चल रहा है जहां जहां मतदान हो रहा है उन सभी साथियों से मेरा आग्रह है कि कोरोना से बचने के लिए पूरी सावधानी बरते चुनाओं के व्यस्त कारकमों के बीच हमारे सयोगी और वियाइपी पार्टी के द्यक्ष मेरे मित्र बाई मुके साहनी जी को कोरोना हो गया बिहार के उप्यमुक्ष मेंत्री बाई सुचिल मोदी जी को भी कोरोना से लड़ना पड़ रहा है मैं बिहार के किसी भी राजनी दिक्दल के कार करता जो इस गहमा गहमी के सवाए कोरोना से ग्रस्त है तो मैं उन सब के स्वास्त लाप के लिए प्रार्थना करता हूँ बिहार के नागरिक भी इस कोरोना के संकटकाल से अगर कोई बिमार है तो जल्द स्वस्त हो जाए यही मैं प्रार्थना करता हूँ साथियों महाकभी विद्यापती ने इस छेत्र के लिए एक बार मासीताजी से प्रार्षना की थी और विद्यापती जी ने मासीताजी से कहा था जनम भुमी अच्छी मिथिला समारू हे मा कनी आभी अपन नहर निहारू हे मा विद्यापती जी ने तब के मिथिला की स्थिती पर मासे यागरह किया था अब आज हम देखें तो बीते पंदरा वर्षों में बिहार नितीजी के नेत्रुत्व में बहुत आगे बड़ा है आज मासीता अपने नहर को तो प्रेम से निहार ही रही होगी अयोध्या पर भी आज यहां की नजर अवश्च होगी सद्यों की तपस्या के बाद अब आखिरकार अयोध्या में बव्यराम मंदिर का निर्मान शुरू हो गया वो सियासी लोग वो सियासी लोग जो बार बार हमें तारीक पुछा करते थे बहुत मजबूरी में अब वो भी तालियां बजा रहे हैं मा सीता के इस छेत्र में आकर मैं यहां के लोगों को राम मंदिर निर्मान की बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ क्योंकि आप उसके प्रमुग हकदार है भाई और बहनों बाजपा की पहचान है NDA की पहचान है जो कहते हैं वो करके दिखाते है देश में पहली बार यह हुआ है जब मैनिफेस्टों का उठा कर यह आकलन लगाया जा रहा है कि अब आगे कौन सा कदम सरकार उठाने वाली है हमने कहा था हर किसान के बैंक खाते में सीधी मदद बेजेंगे आज करीब करीब एक लाग करोड रुपिय की सीधी मदद किसान के खाते में जमा कराई जा चुकी है हमने कहा था हम गरीब का बैंक खाता खोलेंगे आज चालीस करोड से जादा गरीबों का बैंक खाता खुल चुका हमने कहा था हर गरीब बैंन बेटी की रसोई में मुक्त गैस कनेक्शन पहुचाएंगे उजबला योजना ने बिहार की भी करीब नब्बे लाग महिलाओं को लकडी के दुएं से मुक्त किया है हमने कहा था हर गरीब को पाँच लाख रुपिय तक के मुक्त इलाज की सुविदा देंगे आज बिहार के भी हर गरीब को ये सुविदा मिल रही है और भाई और बहनों कोरोना के इस संकट काल में हमने ये भी कहा था कि हर गरीब को मुक्त में अनाज देंगे 130 करोड का देश दुनिया को अच्रज हो रहा है आठ महिने तक इस देश का कोई व्यक्ति भूखा न सो जाएं इतनी बड़ी व्यवस्ता कोरोना के संकट काल में भी हम कर पाए आज बिहार के भी गरीबों के लिए दिवाली और छटपुजा तक मुक्त में रहिश राशन की व्यवस्ता की गई है बाड के दिनों में सरकार की इन योजनाओं ने गरीबों की बहुत मदद की है साथियों इस खेत्र में पानी से होने वाली बिमारियों की दिक्कत हमेशा से ही रही है इस दिक्कत का एक बड़ा इलाज है हर गर पीने का शुद्ध पानी पहुँचे बीते समय में पूरी ताकत से बिहार में एक काम किया गया है अगर मैं दरभंगा और मदुमनी की ही बात करूँ तो इक शेत्र में ग्यारा लाग से जादा गरों को पाईप कनेक्शन से जोड़ा गया है बहुत जल्ब बिहार देश के उन राज्यों में होगा जहां पर घर में पीने का साब पानी पाईप से ही पहुचेगा तब ये गंदे पानी से होने वाली बिमारी नहीं होगी किसी मा को अपना लाल अपनी लारली को खोना नहीं पड़ेगा हमने ये संकल्प लिया है और इसे भी पुरा करके दिखाएंगे बाई और बहनों एंडिये का यही ट्रेक रिकॉर्ड आज बिहार के जन जन को आस्वस्त करने वाला है एंडिये ने बाजपाने विकास का जो रोड मैप अपने मैनिफेस्टों में खीचा है उस पर तेजी से अमल होगा ये तैय है आत्म निर्बर बिहार का जो संकल्प लिया है उस पर हम और तेजी से आगे बढ़ेंगे दर्भंगा में एम्स बनने से मिधलांचल को बहुत बड़ी सुवीदा मिलेगी दर्भंगा एम्स के लिए बारा सो करोड रुपिय से जादा मंजूर किये गए हैं एम्स बनने से यहां के लोगों को बहतर स्वास्त सुवीदाएं तो मिलेगी ही मेडिकल की पढ़ाई की सीटे भी बड़ेगी इसी तरह सौप्वेर पार्ग बनने से भी यहां के प्रभाव स्पतिवा साली युवाओं को टेक्नलोजी के खेत्र में अधिक से अधिक आउसर मिल रहे है दर्भंगा में एरपोर्ट की आधुनिक सुवीदाई मिलने से पूरे मिधिलांचल की कनेक्टिविटी और ससक्त होगी रामा एंड सर्कीट का अहम हिस्सा होने के कारण मिधिलांचल में परियतन तिर्षाटन की संभावनों का विस्तार होगा आत्म निर्फर बिहार में उद्योगों के लिए नए आउसर मनेंगे युवाओं के लिए रोजगार स्वर रोजगार के अउसर मनेंगे गरीबों के लिए जो दस प्रतिशत गरीबों के लिए जो दस प्रतिशत आरक्षण की व्यवत्ता की गई है उसका लाब भी इस छेत्र के युवाओं को मिल रहा है इसके साथ ही सरकार ने हमारे दलीत पिछडे अति पिछडे भाई बहनों के लिए आरक्षण को जो अगले दस साल के लिए बढ़ा दिया है वो भी यहां के नवजवानों के लिए लाबकारी है साथियों बिहार की मिधलांचल की कनेक्टिविटी को पी-एम पैकेज से भी बहुत ताकत मिल रही पी-एम पैकेज के तहट बिहार के गावों में हजारों किलोमिटर की सडकों पर काम हुआ है 55,000 करोड रुपिये उससे भी अधिक बिहार के रोड नेटवर्क पर खर्च किये जा रहे है दर्भंगा मधुबनी सीता मडी के आस्पस में रोड कनेक्टिविटी ठिक करने के लिए सडकों पर तेजी से काम चल रहा है दर्भंगा समस्तिपूर रेलिवे लाइन के दोरीकरन का लाप भी इस खेत्र को होगा साथियों, पहले के समय जो लोग सरकार में थे उनका मंत्र रहा है पहले जो सरकार में थे उनका मंत्र रहा है पैसा हजम परियोजना खतम उन्हें कमिशन सब्द से इतना प्रेम था इतना प्रेम था कि कनेक्टिविटी पर कभी ध्यान ही नहीं दिया मिथिलांचल को जोडने वाले कोसी महासेतु के सार क्या क्या हुआ ये मेरे से जादा आप सभी मेरे भाई बेहन जानते हैं बली बाती जानते हैं 2003 में जब हमारे मित्र नितीश जी अटल जी की सरकार में रेल मंत्री थे अटल जी प्रदान मंत्री थे तब इस शेत्र मांग को पुरा करते हुए अटल जी ने महासेतु का काम शुरू करवाया था लेकिन उनके बात जिस तरह इस पर काम हुआ उससे लगता था कि मिधिलान्चल की जनता का ये सपना सपना ही रह जाएगा केंद्रे में NDA की सरकार मनने के बात और यहां नितुष जी की ताकत मिलने के कारण कोशी महासेतु का काम कई गुना तेजी से आगे बढ़ा और कुछ दिन पहलो ही मुझे कोशी महासेतु के लोकारपन का सवभाग्य मिला इससे 300 किलोमेटर की दूरी 20-22 किलोमेटर तक सिमट गई है अब 8 गंटे की यात्रा सिर्फ आदे गंटे में ही पूरे होने लगी है साथियों ऐसी सुविदाएं किसान, व्यापारी, उद्योग जगत, विद्यार्थियों को हर किसी को लाब देती है और युवाओं के लिए रोजगार के साधन पैदा करती है बिहार के लोगों को, मिथिलांचल के लोगों को, विकास के ऐसे ही कामों की रप्तार बढ़ाने के लिए मतदान करना है साधियों, बिहार के विकास के व्यापक रोड मैप का अगला चरण है आत्मन निर्भर बिहार आत्मन निर्भर्न मिथिलांचल या मिथिला पैंटिंग, कृषी, डेरी उद्योग, मचली के उत्पादन और कारोबार से जुड़ी अनेक संभावन आए है मिथिलांचल के लिए तो कहाई जाता है कि पगपग पोखर माच मखान मदुर बोल मुस्की मुकपान विद्या वैवाव शान्ति प्रतीक विद्य प्रतीक डिए मिथिला थी ऐसे में पान, माच, मखाना इन सब में आत्मंदिर भर भारत को ताकत देनी की बहुत बड़ी संभावना इस खेत्र में है समस्ति पूर्तो एक प्रकार से देश में क्रशी, पशुपालन और मच्चे पालन से जुड़ी रिसर्च का हब बन चुका है डॉक्टर राजेंदर प्रसाद जी से लेकर जननायक करपुरी ठाकूर जी ने जो सपने देखे थे वो अब पूरे होते दिख रहे हैं डॉक्टर राजेंदर प्रसाद विश्व विद्याले को सेंट्रल युनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है मच्च संपदा योजना के तहट इस छेत्र के अनेक जिलों में मच्चली के उत्पादन से लेकर चारे तक के अनेक प्रोजेक्ट शुरू किये गये है जब करोणों का निवेश यहां होगा युवा उद्यमियों को आर्थिक मदद मिलेगी तो बड़ी मात्रा में नए रोजगार तयार होंगे साथियों फसल हो दूद हो सबजी हो मच्चली हो कोशिस ये हैं कि बिहार के अलग-अलग जीलों में जो बहतरीन उत्पाद पीडियों से उपदते हैं या तयार होते हैं उनसे जुड़े उद्योग लगाए जाएं इसके लिए जरूरी सुविदाएं गावों में तयार की जा रही है गावों में बन्नारण और कोल्ट स्टोरेज की सुविदा के लिए एक लाख करोड रुपिय का विशेश फंड बनाया गया है गावों में इन सुविदाओं के लिए निवेस बड़े इसके लिए जरूरी कानूनी सुधार किये गए है छोटे किसानों को बिचोलियों से उनकी चंगुल से बाहर निकाल कर कुर्शी उत्पादक संगों एप्पी ओस से संगडित किया जा रहा है ऐसे ही एप्पी ओस और दीदियों के समों बनारण की सुविदाओं से लेकर कुर्शी उत्योगों तक को चलाने वाले है बिहार के युवा उत्यमियों स्टार्ट अप्स के लिए भी अनेक आउसर नए कुर्शी सुधारों से बनाए जा रहे है साथियों दर्भंगा सहीर मिधिलान चल के एक बड़े हिस्से में आप अगले चरण में मतदान करेंगे राज्य के अन्य छेत्र के लोगों ने जो प्रण किया है उसी प्रण का आपको भी ध्यान रखना है ये प्रण बिहार के बविश्य के लिए आत्म निर्पर बिहार के निर्माण के लिए बहुत ही जरूरी है बिहार के लोग ये ठान चुके हैं बिहार में जंगल राज लाने वाली ताकतों को फिर परास्त करेंगे बिहार के लोग ये ठान चुके हैं बिहार को लूटने वालों को फिर हराएंगे बिहार के लोग ये ठान चुके हैं इस प्रतिवासाली धर्ति के नव जवानों को दोखा देने वालों को फिर हराएंगे बिहार के लोग ये ठान चुके हैं बिहार की महिलाओं का जीना दूबर करने वालों को फिर हराएंगे साथ योँ, जिन लोगों की ट्रेनिंग समाज को बाढ़ कर राज करने की हो जिन लोगों की ट्रेनिंग कमिशन खोरी की हो वो बिहार के हित में कभी सोच नहीं सकते बिहार के मेरे भाई और बहनो इनके ट्रैक रेकॉर्ड को याद रखिएगा ये वो लोग है जिनके राज में बिहार में अपराद इतना फला फुला कि लोगों का जीना मुश्किल हो गया था ये वो लोग है जो किसान करज माफी का बात करके करज माफी के पैसे में भी गोटा लाग कर जाते हैं ये वो लोग है जो नोकरी देने के काम को करोडों रुपिय कमाने का जरिया मानते हैं इसलिए इन से सावदान रही है इन से सतर करे ही है बाई और बहनों एक तरफ एंडिये है आत्मनिर पर बिहार मिलानी का संकल पर लेकर खड़ा है दूसरी तरफ ये लोग है जो बिहार की विकास की परियोजना के पैसो पर नजरे गड़ाए हुए है याद रखिए एंडिये एंडिये यानि भाजपा जेडियू हम पार्टी और वियाईपी इनके सभी प्रत्यासियों को आपका एक एक वोट जो मिलने वाला है वो बिहार को तेज गती देगा बिहार को नई ताकत देगा बिहार के उजबल बविश्य में आगे बढ़ेगा बिहार आत्म निर्भर बनाएगा एंडियों को पड़ा आपका हर एक वोट बिहार को फिर से बिमार होने से बचाएगा इनी संकल्पों के साथ माता जानकी को प्रणाम करते हुए फिर से मैं आप सब का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ मेरे साथ पूरी ताकत से बोलिये भारत माता की करता हुए मेरे ये राइबतुा आप टाकतो एकता हाँ करता हा झाँ